चीन अतिक दमर क्यों कर रहा है? चीन जगहों का नाम क्यों बदल रहा है? चीन के साथ अब व्यपार क्यों बढ़ा रहा है? पर्दा है पर्दा पर्दे को रहने दो पर्दा जो उट गया तो भेद खुए जाए तो लगातार दोहराया जाएगा ये 20,000 करोड किसके हैं जो भी तेरा प्यारा हो मेरे दिल का तारा हो मेरे सिर का ताज मेरी अखियों का तारा हो और यही होता हुआ दिख रहा है अगर ये देश विरोधी गतिविदी नहीं है हमें लगता था कि प्राधान मंत्री मोदी जी का ही चीनी प्रेम सिर चड़ कर बोल रहा है और इसी लिए चीनी ध्रिश्टता कर रहा है लेकिन अब पता चला कि इस अमर प्रेम कथा का एक तीसरा एंगल भी है यह त्रिकोणी अमर प्रेम कथा है और उस तीसरे एंगल में अडानी जी शामिल है तो यह प्रेम कथा बड़ी प्रगार है यह प्रेम वाकरी में सिर चड़ कर बोल रहा है और इस महबबत का जो तीसरा अंगल है उस प्रेम कथा का वो अडानी जी स्वायम है एक लाइन मुझे याद आती है कोई बड़ा पुराना गाना है जो भी तेरा प्यारा हो, मेरे दिल का तारा हो, मेरे सिर का ताज, मेरी अखियों का तारा हो और यही होता हुआ दिख रहा है, हम एक कंपनी के बारे में बात कर रहे है और उस कंपनी का नाम है PMC Infrastructure Limited PMC Infrastructure Limited नाम की एक कंपनी है वो पूरी तरह से उस पर मालिकाना हक, वो पूरी तरह से ओन्ड एक चाइनीज नाशनल एक चीनी व्यक्ती उसका ओनर है, उसका मालिक है, उस कंपनी का नाम है PMC Infrastructure Limited प्रोजेक्स डेवलपिंग करते हैं यह यह चीनी नाशनलिस के मालिक हैं, लेकिन यह अडानी जी का सारा काम करते हैं सारे Infrastructure प्रोजेक्स में यह सब कॉंट्रैक्टर हैं अडानी जी के और संबंद इतना गहरा है इस चीनी कंपनी से कि इनका ओप्रेशन जो है वो अडानी जी के ही अड्रेस से होता है, हम यहाँ पर एक अग्रीमेंट भी लेकर आएं अडानी जी के ही ओफिस प्रेमिसस से इनका ओप्रेशन भी होता है यह चीनी नैशनल की मैं बात कर रही हूँ इस चीनी नैशनल के मालिक जो हैं वो चांग चियन टिंग है चांग चियन टिंग इनको मौरिस चांग के नाम से भी जाना जाता है ये चांग चूंग लिंग के पुत्र है और चांग चूंग लिंग जो है वो तमाम अडानी कंपनियों में डिरेक्टर है और गौतम अडानी जी के भाई विनोध अडानी जी के अभिन्य मित्र और सहीयोगी है व्यापारिक पार्टनर है तो एक चीनी कंपनी है जिसका हमने आ मौरिस चिंग के नाम से भी जाने जाते हैं, ये PMC के ओनर है, इनका PMC पर मालिकाना हक है, PMC तमाम इंफरस्ट्रक्चर प्रॉजेक्स करती है, मैं कुछ प्रॉजेक्स के नाम देश हित में आपके सामने रख देती हूँ, रखने से पहले मुझे लगा एक दो पिक्चरे और दिखा दी जाएं, ये अडानी जी, चिर परचित अंदाज में, मुस्कुराते हुए, प्रेम कथा, प्रेम संबंद निबाते हुए, उस चीनी फर्म के मालिक के साथ खड़े आपको नजर आते हैं, और ये नक्षो कदम पर तो साहब के ही चल रहे हैं, जो जूले जूलते हैं, पींगे बढ़ाते हैं, साबर मती के तट पर, मोदी जी की अमर प्रेम कथा का एक चहरा ये भी है, जब वो नारियल पानी पीते हैं, महाबनली पुरम में शेहनाई सुनते हैं, वेश्टी और अंगवस्त्रम के साथ, य यही प्रेम कथा का त्रिकोड ये अंगल जो है वो अडानी जी निभार है। लेकिन थोड़ा सा इस कंपनी के बारे में बता दें, यह जो कंपनी है, यह अडानी जी के परिसर पर चलती है, यह हम आपके शाथ शेर कर लेंगे, यह उनका लीज अग्रीमेंट है, अडानी जी के परिसर पर यह कंपनी चलती है, साथी साथ, यह जो PMC कंपनी है, इसका रेजिस्टर्ड इमेल 2006 से 2012 के बीच, जो कंपनी ने annual return भरा, क्योंकि सब कॉंट्राक्टर थे तो annual return भी भरना था, 2006 से 2012 के बीच, annual return में अडानी ग्रूप का डोमेन नाम, info at adani group.com इस्तमाल किया गया, तो संबंद इतने गहरे हैं, यह document आपके साथ share कर लेंगे, यह सारे documents हैं, return filing के, जिसमें info at adani group.com का इस्तमाल किया, PMC चीनी कंपनी में, जिसके मालिक, चांग चूंग लिंक के बेटे, चांग चीन टिंग हैं, मुंद्रा पोर्ट गुजरात में, दहेज पोर्ट गुजरात में, हजीरा पोर्ट गुजरात में, कांडला पोर्ट गुजरात में, मार्मुगाओ गुवा में, विशाखा पत्नम आंधरा में, electricity transmission project महराष्ट में, रोड इंफरा मुंदरा गुजरात में, रेलवे इंफरा मुंदरा गुजरात में ऐसा कोई काम नहीं है जो अडानी जी करते हो और वहाँ पर PMC उनका कॉंट्रैक्टर ना हो पोर्ट में, कंटेनर टर्मिनल में, एर स्ट्रिप में, इलेक्रिसिटी में, रेलवे ट्रैक में कौन सा ऐसा काम है जो अडानी करते हो और उसमें इस फर्म का नाम ना हो और इसलिए कुछ चीजें बतानी यहां पर जरूरी है चीन ने हमारे 20 जाबाजों को मारा चीन ने अतिक रमर किया है चीन के चलते हम पेट्रोलिंग पॉइंट 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 तक गश्ट रही कर पा रहे हैं वो बफर जोन बन गए है चीन तीन बार अरुणाचल प्रदेश में नाम बदल चुका है जगहों का कल उन्होंने एक स्टेट्मेंट इशू करके बोला कि कैसे अरुणाचल प्रदेश में उन्होंने 11 जगहों का नाम बदला है और हम मोदी जी की ऐसी कृपा है अडानी जी पर चीन पर कि हम पहले तो चीन के साथ लगातार व्यापार बढ़ाते हैं सो बिलियन डॉलर का व्यापार घाटा है हम जाबाजों की शहादत का इंजाम लाल शट पहन के गलवईयां ऐसे जैसे ये कर रहे हैं ऐसे करते हैं लाल आखे नहीं दिखाते हैं और उसके बाद अडानी को हम पूरी छूट देते हैं कि वो एक चीनी फर्म के साथ मिलकर इस देश के इंफ्रस्ट्रक्चर में हस्तक शेप करें अगर ये राष्ट्य सुरक्षा को खत्रा नहीं है तो राष्ट्य सुरक्षा को खत्रा दूसरा और क्या है ये बताने की कृपा हमें कौन करेगा अगर ये एक एंटी नाशनल अक्टिविटी अगर ये देश विरोधी गतिविधी नहीं है अगर ये राज विरोधी गतिविधी नहीं है तो राज विरोधी देश विरोधी गतिविधी क्या है एक गाना था शिकार picture का picture का नाम भी सुनिए शिकार परदा है परदा परदे को रहने दो परदा जो उठ गया तो भेद खुल जाएगा और परत दर परत परदा उठता जा रहा है और भेद खुलता जा रहा है अब समझ में आया कि 19 जून को प्रधान मंत्री ने क्लीन चिट क आदानी जी के साथ मिलकर व्यापार कैसे करते? इनकी कंपनी अदानी जी की प्रेमिसिस से कैसे चलती? इनका हर इंफरास्ट्रक्टर में हस्तक्षेब कैसे होता? और इसी लिए प्रदान मंतरी ने अपनी चुपी नहीं तोड़ी है. न चीन पर, न अदानी पर. क्योंकि ये परते दर परते अब खुलती जा रही है आप बचाना चीन को भी चाते थे आप बचाना अडानी को भी चाते थे असलियत ये है कि आपका मुखोटा आपका मास्क उतर चुका है अथारा थारा बार आप चीन से मिलते हैं बताईए क्या बाते होती हैं आपकी चीन अतिक्रमर क्यों कर रहा है चीन जगहों का नाम क्यों बदल रहा है चीन के साथ आप वेपार क्यों बढ़ा रहा है चीन को आप सबसे बड़ा वेपार पार्टनर बनाते हैं और यहाँ पर लोगों की आख में धूल जोकने के लिए द चीनी कमपini इस देश के पोर्टस में इस देश के एरपोर्टस में इस देश के रेलवे ट्रैक में electricity transmission में गुसी हुई है और सरकार को चिनता ही नहीं है सरकार पता ही नहीं करना चाहती है कोई जाज नहीं करना चाहती और जो सवाल मेरे नेता पूछते हैं वो सवाल तो लगातार दोहराया जाएगा ये बीस हजार करोड किसके हैं क्योंकि ये एक अमर प्रेम कथा है मोदी, चीन और अडानी इसके मुखे किरदार है और ये टोटली एंटी नैशनल देश विरोधी देश द्रोही अक्टिविटी है जिसका संग्यान मोदी सरकार रखने की हिम्वत नहीं करती है अगर ये डरते नहीं तो इन बातों का जवाब देते इस पर जाच कराते और राहुल जी की सदस्यता खत्म नहीं करते